हलो गाईज, वेल्केम बैक टू माई कुकिंग चैलेंग, तो फ्रेंज आज हम बनाएंगे ठंडी रोटी से नाश्ता, तो आपके गर में अगर कभी ठंडी रोटी बज़ा है, तो आप इस तरीके से नाश्ता बना करके खा सकते हैं, भूत ही टेस्टी लगता है, तो हम रोटी को इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे, तो यहां देखें, रोटी को हमने फोल्ड कर लिया, अब उसके बाद में हम कैची से इसको इस तरीके से कट कर लेंगे, तो इसी तरीके से हमें जितनी भी रोटी का नाश्ता बनाना, अगर उतनी रोटी को हम इसी तरीके से तो यहां देखिए हमने रोटी को कट कर लिया है, रोटी को कट करने के बाद में जू लच्छे हमने तयार किया थे इनको इस तरीके से एक एक कर लेंगे और इसको एक बावल में डाल देंगे तो यहां देखिए हमने लच्छो को बावल में डाल देंगे, अब इसमें डाल देंगे बारिक कट्यू हरी मेती और साथ में डाल देंगे थोड़ी सी लाल मीर स्वाद अनुशान नमय कैड कर देंगे और इसमें डाल देंगे हम दो चमच बेशन अब इसको पहले अच्छे से मिला लेंगे तो यहां देखें हमने बेशन की इसमें अच्छे से मिला लिया उसके बाद हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा पानी बिल्कुल थोड़ा सा पानी डाला है पानी डाल करके हम इसको फिर से अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो इस तरीके से हमने थोड़ा सा पानी डाला उससे रोटी में बेशन अच्छे से कोट हो जाएगा तो अब इसको रख देंगे हम साइड में और यहां देखे हमने लिए आलू तो यह हमने उबले विए आलू लिए तो सबसे पहले हम आलू को कद्धू घस कर लेंगे आप चाहे तो इसको मैस भी कर सकते हैं पटोटो मैस से लेकिन हमने देखे हैं यहां बारिक वाली जाले लिए इससे कद्धू कस कर लिया है तो इसी तरीके से हम सारे आलू को कद्धू कस करके तयार कर लेंगे आलो को हमने कद्दुकस कर लिया अब इसमें डाल देंगे बारिक कटे हुए प्याज तो यह हमने एक बारिक कट करके इसमें प्याज डाल दिया है अब उसी के साथ में डाल देंगे बारिक कटी हुए अरीमेथी और स्वादन उसा नमक एड़ कर देंगे और थोड़ी सी लाल कर देंगे अब इन सारी चीज़ों को पहले हम अच्छे से मिला लेंगे इस तरीके से तो यहां देखें हमने सारी चीज़ों को पहले अच्छे से मिला लिया है मिलाने के बाद में हम इसके इस तरीके से रोल बना लेंगे तो यहां देखें हमने लिया यह थोड़ा सा पनीर तो पनीर को हम पतले-पतले स्लाइस में इस तरीके से कट कर लेंगे आलू के मसाले की बीज में हम रख देंगे पनीर तो पनीर को रखने के बाद में इसको अच्छे से पैक कर लेंगे इस तरीके से तो हमने इसको सेलेंडर सेफ में बना करके तयार कर लिया है नास्ते को तो यहां देखिए नास्ते को हमने इस तरीके से बना करके तयार कर लिया है तो देख सकते हैं कि इतना अच्छा हमारा नास्ता बन करके तयार हुआ है तो इसी तरीके से हमने सारी नास्ते को बना करके तैयार कर लिया है तो यहां देखें नास्ता मारा बन करके तैयार हो गया है अब एक छोटी सी तैयारी और कर लेते हैं तो यहां हमने एक कटोरी में लिये मैदा तो मैदा में पानी डाल करके इसको अच्छे से गूल लेंगे तो इसका एक पतला सा गूल बना करके तयार कर लेंगे तो यहां देखें हमने इसमें तोड़ा तोड़ा पानी डाल करके इसका एक गूल बना करके तयार कर लिया है तो अब जो मुने नास्ता बनाया था पहले हम मैदा की गोल में इसको अच्छे से टिप कर लेंगे इस तरीके से मैदा के गोल में इसको अच्छे से टिप कर लेंगे उसके बाद जो मनें रोटी तयार करके रखे थी उसमें इसको अच्छे से कोट कर लेंगे इस तरीके से तो नास्ते के हमें रोटी को इस तरीके से अच्छे से लिपेटना है तो यहां देखिए रूटी को कोट करने के बाद में हमने इसको हलक हलक आतों से दबा लिया था तो यह देखिए नास्ता हमारा बन करके तयार हो गया है तो इसी तरीके से हमें सारे नास्ते को बना करके तयार करना है तो यह देखें नास्ता हमारा बन करके तयार हो गया है तो अब चलते हैं नास्ते को फ्राइ करने के लिए तो यह देखें तेल को हमने पहले अच्छे से गरम कर लिया तो उसके बार डाल देंगे हम इसमें एके करके नास्ते को तो जितना भी पैन में आएगा उतना हम इसमें एक बार में नास्ते को डाल देंगे तो यहां देखें नास्ता एक साइड से हमारा अच्छे से फ्राई हो गया है तो अब इसको हम दूसरी साइड पलट लेंगे इस तरीके से तो इस तरीके से हम नास्ते को अलड़ते पलड़ते अच्छे से फ्राई कर लेंगे तो फ्रेंस आप देख सकते हैं ठंडी रोटी से कितना टेस्टी नास्ता बन करके तैयार हो गया है तो नास्ता हमारा अच्छे से फ्राई हो गया है तो अब एक एक करके नास्ते को निकाल लेंगे बार तो यह आपने इसी तरीके से सारे नास्ते को फ्राइ कर लिया है तो यह देखिए यह हमारा नास्ता बन करके तयार हो गया है तो फ्रेंस रेसिपी थोड़ी सी भी अच्छी लगए तो वीडियो को लाइक कर देना सेर कर देना और चल्म को भी सब्सक्राइब कर लेना तो आप इसको टमेटो केचप के साथ या फिर आरी चटनी के साथ सर्व कर देना